कोरोना की दूसरी लहर के साथ महाराष्ट्र में अब लॉकडाउन लगभग तय माना जा रहा है। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने शुक्रवार को ही इस संबंध में राज्य की जनता के नाम संबोधन में संकेत दे दिए थे। वहीं शनिवार को मीडिया हाउसेस के संपादकों के साथ बैठक में भी उन्होंने इसके स्पष्ट संकेत दे दिए हैं। सूत्रों के अनुसार महाराष्ट्र में एक से दो दिन में लॉकडाउन की घोषणा की जा सकती है। ये लॉकडाउन पहले सात से पंद्रह दिनों का हो सकता है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि देश में कोरोना से सबसे बुरी हालात महाराष्ट्र की है। यहाँ रोज कोरोना के मामलों में रिकॉर्ड बन रहे हैं। महाराष्ट्र की राजधानी और देश की आर्थिक राजधानी कही जाने वाले mumbai में ही शनिवार को नौ हजार नब्बे नए कोरोना के केस सामने आए हैं। साथ ही सत्ताईस और लोगों की मौत भी पिछले चौबीस घंटे में हो गई। वहीं नागपुर में भी तीन हजार सात सौ बीस नए केस सामने आए। नागपुर में सैंतालीस और लोगों की मौत हुई। महाराष्ट्र में शुक्रवार को ही कोरोना वायरस संक्रमण के सैंतालीस हजार आठ सौ सत्ताईस नए मामले दर्ज किए गए थे, जो महामारी शुरू होने के बाद राज्य में किसी एक दिन का सर्वाधिक स्तर है। इससे पहले शुक्रवार को ही महाराष्ट्र की जनता को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने कहा था कि कोरोना वायरस की चिंताजनक स्थिति कायम रही तो जल्द ही राज्य में स्वास्थ्य सुविधाओं की किल्लत पैदा हो सकती है। सोशल मीडिया पर राज्य के लोगों को संबोधित करते हुए ठाकरे ने कहा कि कोविड उन्नीस के मामलों की रोकथाम के लिए एक या दो दिनों में सख्त पाबंदी लगाई जाएगी। संक्रमण के नए मामलों के बाद शुक्रवार देर शाम की अपडेट के अनुसार राज्य में अब तक संक्रमित हुए रोगियों की कुल संख्या उनतीस लाख चार हजार छिहत्तर हो गई है। राज्य में शुक्रवार को कोरोना वायरस के दो सौ दो रोगियों की मौत के बाद मृतकों की कुल संख्या भी पचपन हजार तीन सौ उनासी हो गई है। राज्य में मरीजों के ठीक होने की दर चौरासी दशमलव छह दो परसेंट और मृत्यु दर एक दशमलव नौ एक प्रतिशत है। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए LokmatHindi के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक में देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें।